Hello everyone, welcome back to Eklavya study point. आज हम क्लास नाइन की हिंदी बुक kshitij से अध्याय ग्यारह रसखान जी द्वारा लिखे हुए सवैये को व्याख्या को समझने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आज हम देखेंगे कवि का परिचय, रसखान जी, जो कि हमारे इस अध्याय के कवि हैं। तो इनका जन्म जो है वो सन 1548 में हुआ है, ऐसा माना जाता है। और इनका जो मूल नाम है वो सैयद इब्राहिम था और ये दिल्ली के आसपास के रहने वाले थे। और इनको जो है कृष्ण भक्ति ने इतनी तरह इतने अच्छे से लीन किया था, इतना मुग्ध हो गए थे वो कृष्ण भक्ति में कि उन्होंने दिल्ली छोड़कर गोस्वामी विट्ठलनाथ से दीक्षा ले ली और ब्रजभूमि में ही जाकर रहने लग गए। और सन 1628 के लगभग जो है इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये था हमारा कवि का परिचय। तो सबसे पहले जो आज की हमारी पंक्तियाँ हैं वो है, मानुस हो तो वही रसखानी बसों, ब्रज गोकुल गांव के गवारन। जो पशु हो तो कहा बस मेरो, चरो नित नंद के धेनु मझारन। पाहन हो तो वही गिरी को, जो कियो हरि छत्र पूर्णन धारन। जो खग हो तो बसो बसेरो करो, मिली कालंदी कूल कदम की डारन। तो यहाँ पे जो हमारे कवि हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर वो आ, किसी मनुष्य का रूप धारण करते हैं तो वो अपने आराध्य यानी श्री कृष्ण के जन्मभूमि के में ही लेना चाहेंगे जन्म। तो प्रस्तुत जो पंक्तियाँ हैं उनमें वो सबसे पहले श्री कृष्ण की जन्मभूमि के प्रति लगाव को दिखा रहे हैं, अपने प्रेम को दिखा रहे हैं। और वो कहते हैं कि अगर वो मनुष्य का जन्म ले, मनुष्य योनि में जन्म लें तो वो गोकुल के ग्वालों के बीच रहने वाले का सुयोग मिले उन्हें, कि वो गोकुल के जो ग्वाले हैं उनके बीच में ही रहे अगर वो मनुष्य का जन्म लेते हैं तो। और और अगर वो पशु का योनि प्राप्त करते हैं, पशु का रूप जन्म लेते हैं तो वो ब्रज में ही रहना चाहते हैं, ताकि वो जो नंद के गायें हैं उनके साथ वो विचरण कर सके, उनके साथ वो रह सके, ताकि वो अपने आराध्य श्री कृष्ण के इर्द गिर्द भी रह सकें। और अगर वो पत्थर भी बन जाएं तो वो चाहते हैं कि वो उसी पर्वत के पत्थर बने जिसे श्री कृष्ण ने अपनी कानी उंगली यानी तर्जनी उंगली पर उठाकर ब्रज को इंद्र के प्रकोप से बचाया था। तो वो चाहते हैं कि अगर वो पत्थर बने तो उसी पहाड़ का पत्थर बने। और अगर वो पक्षी भी बन जाए तो वो यमुना किनारे कदम की डालों में बसेरा डालें। और वो यहाँ पे यह कहना चाह रहे हैं कि वे हर हाल में श्री कृष्ण का संदेह चाहते हैं और चाहे इसके लिए उन्हें कोई भी परेशानी का सामना करना पड़े, किसी भी परेशानी परेशानी का सामना करना पड़े, वो श्री कृष्ण के इर्द गिर्द ही रहना चाहते हैं अगर वो किसी भी रूप में जन्म लेते हैं तो।
और जो नेक्स्ट पंक्ति हमारी ये है कि या लकुटी अरु कमारिया पर राज, तीहू पुर को ताजी डारो। आठहों सिद्धि नवो निधि के सुख, नंद की गाई चराई बिसारो। रसखान कबो इन आखिनी सो, ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो। कोटिक एक कलधौत के धाम, करिल के कुंजन ऊपर वारो। तो प्रस्तुत पंक्तियों में जो हमारे कवि हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर उनको ब्रज में रहने का मौका मिल जाए तो वो आठों सिद्धि नौ निधि को उनके जो नंद की जो गायें हैं उनके बिसारने में ही त्याग सकते हैं। तो यहाँ रसखान जी ये कह रहे हैं कि वो ग्वालों की लाठी और जो कदम के लिए अगर उनको तीनों लोक का जो राज है, तीनों लोक जो होते हैं हमारे, अगर उसका भी राज त्यागना पड़ जाए तो वो उस त्याग के लिए भी तैयार हैं। और वे इसके लिए जो है आठों सिद्धि नौ निधि उसका सुख भी छोड़ने के लिए तैयार है। और वे अपनी आँखों से ब्रज के वन, बागों और तालाब को जीवन भर निहारना चाहते हैं। इसीलिए वो चाहते हैं कि वो चाहे किसी भी चीज़ का रूप लें, पर वो ब्रज का ही, ब्रज में ही जन्म लें। तो वो ऐसा चाहते हैं, उसके लिए वो आठों सिद्धि नौ निधि का भी त्याग करने के लिए तैयार हैं। और वो जो है ब्रज की कांटेदार झाड़ियों के लिए सोने के सौ महल निछावर करने के लिए भी तैयार है। अगर उनको ब्रज की कांटेदार झाड़ियाँ भी मिल जाए ना तो उसके लिए वो सोने के सौ महल भी निछावर करने के लिए तैयार हैं। वो इस तरह से कृष्ण भक्ति में लीन है, मुग्ध हैं। और जो हमारी नेक्स्ट पंक्ति है वो है, मोर पखा सिर ऊपर राखी हो, गूंज की माल गरे पहेरूंगी। ओढ़ी पीतम्बर ले लकुटी बन, गोधन गवारिन संग फिरूंगी। भाव तो वो ही मेरो रसखानी, सो तेरे कहे सब स्वांग करूंगी। या मुरली मुरलीधर की अधरान अधरान धरी अधरान ना धरूंगी। तो इन पंक्तियों में जो हमारी जो कवि हैं वो गोपियों का, गोपियों को श्री कृष्ण के प्रति जो प्रेम है और उसके प्रेम को पाने की जो इच्छा और जो कोशिश है वो उसका वर्णन कर रहे हैं। जो कृष्ण हैं वो गोपियों को इतने रास आ जाते हैं कि जो गोपियां हैं वो उनके लिए सभी तरह के स्वांग करने के लिए तैयार हैं, चाहे वो स्वांग किसी भी तरह का हो। और गोपियां कहती हैं कि वे सिर के ऊपर मोर पख, मोर पंख जो होता है वो रखेंगी और गूंजों की माल पहनेंगी, माला पहनेंगी, पीले वस्त्र भी धारण कर लेंगी और वन में गायों को और ग्वालों के संग वन में भ्रमण भी करेंगी। लेकिन जो मुरलीधर के जो होठों के द्वारा मुरली ल-, बजाई गई है, बांसुरी बजाई गई है, उनको वो अपने होठों में कभी नहीं लगाएंगी। यहाँ पे वो ये कह रही हैं कि वो मोर पंख भी पहन लेंगी, घूमेंगी भी, बट वो जो बांसुरी है उनको अपने होठों से कभी नहीं लगाएंगी।
और फिर जो हमारी नेक्स्ट पंक्तियाँ हैं वो है, काननी दै अंगुरी राही हो, जब ही मुरली धुनी मंज बजे है। मोहिनी तानन सो अटा चढ़ी गोधुन गेहे पे गहे। टेरी कहो सिगरे ब्रज लोगनी, कालही कोई कितनो समझे मैं। माई री वा मुख की मुस्कान, समहारी ना जहे ना जहे ना जहे। तो ये जो पंक्तियाँ हैं उसमें जो आ, हमारी जो गोपियाँ हैं वो ये कह रही हैं कि जब मुरली बजेगा तब वो जो अपनी कानी उंगली होती है उनको कानों में डाल देंगी ताकि जो मधुर ध्वनि है वो उनके कानों तक ना पहुँचे। तो इन पंक्तियों में जो गोपियाँ हैं वो कृष्ण को रिझाने की कोशिश कर रही हैं और वो कहती हैं कि जब कृष्ण की मुरली की मधुर धुन बजेगी तो हो सकता है कि वो धुन में मग्न हो जाए और गाने लग जाएं, है ना। तो इसीलिए परंतु जो गोपियां हैं वो अपने कानों में उंगली डाल लेंगी ताकि उन्हें वो मधुर संगीत सुनाई ही ना पड़े। पर जो लेकिन जो गोपियां हैं वो इस बात से भी डर रही हैं जिसे ब्रजवासी कह रहे हैं कि जब कृष्ण की मुरली बजेगी ना तो उसकी धुन को सुनकर गोपियां जो है मुस्कान को अपने संभाल नहीं पाएंगी। तो इसीलिए और उस मुस्कान से पता ही चल जाएगा कि वो कृष्ण के प्रेम में कितनी डूबी हुई हैं। तो वो इसलिए गोपियाँ कहती हैं कि वो जब मुरली बजेगी तो वो अपने कानों में कानी उंगली डाल लेंगी ताकि वो मधुर आवाज़ उनको सुनाई ही ना दे। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा अध्याय है वो ख़त्म हो जाता है। अगर आपको कोई पंक्ति में या किसी भी चीज़ में कोई डाउट हो, कुछ समझ में ना आया हो तो do write in the comment section and don't forget to like, share and subscribe and thanks for watching.